नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है ये तस्वीर बिहार के पश्चिम चमपारण जिले में कॉंग्रिस रैली की है जहां चुनावी सभा कर रहे कॉंग्रिस नेता और मशूर शायर इम्रान प्रतापगडी का मंच तूड गया जैसे ही म्रान प्रतापगडी ने स्टेश पर खड़े होकर गाना गाया एक वादे को निभाने को तभी मंच एक तरफ जुकने लगा और फिर गिर गया एक बार फिर से देखिए मंच तूटने का ये वीडियो जानकारी के मताबिक पश्चिम चमपारण के बाग ही देवराज में कॉंग्रिस पार्टी की एक सारुजणिक रैली आयोजित की गई थी मंच पर कॉंग्रिस नेता इम्बरान प्रताब गड़ी और अखिलेश सिंग के साथ पार्टी के कई कारकरता मंच पर मौजूद थे मंच गिरते ही अफरतफरी मच गई बताया जा रहा है कि शमता से ज्यादा लोगों के चड़ जाने के कारण ही ये घटना कुई इम्बरान प्रताबगडी और अखिलेश सिंग समेत कई नेताओं को चोटे भी आई है बतादे कि बिहार चुनाओं में मंच तूटने की ये पहली घटना नहीं है इसे पहले गुरुवार को मंच तूटने का एक और वीडियो सामने आया था जाले विधान सभा सीट से कॉंग्रेस परत्याशी मश्कूर एहमद उस्मानी का मंच भी कुछ इस तरह से ही तूटा था उस्मानी ने जैसे ही कहा लोगतंत्र में लोग जानते हैं किसको कब उठाना है और कब गिरा देना है वैसे ही उनका मंच तूट गया और वो मंच से गिर गए जानकारी के मताबिक उस्मानी जाले विधान सभा में जन संपर्क के दौरान एक सभा को संबोधित कर रहे थे उस्मानी के मंच तूटने का वीडियो शोशल मीडिया पर खूब वारल हुआ था बता दे कि विधान सभा के चुनाओ तीन चरणों में होने है पहला चरण 28 अप्टूबर को पूरा हो गया है 10 नवंबर को चुनाओ के नतीजे घोशित किये जाएंगे फिलहाल इस खबर में इतना ही देश और दुनिया के तमाम खबरों के लिए आप बने रहे वन इंडिया हिंदी के साथ